नमस्कार, मैं Siddhant pruthi आप सभी संगीतकारों और कलाकारों का स्वागत करता हूं। तो आज हम जानने वाले हैं एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ के बारे में, जैसे कि आपने टॉपिक और थंबनेल में देख लिया होगा। तो आज बेसिकली हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही बड़ी कन्फ्यूजन को लेकर, जो कि बहुत ही सारे लोगों में हमेशा बनी रहती है कि अलग-अलग पिच से रियाज़ कर सकते हैं या नहीं, या बहुत सारे लोग तो अलग-अलग पिच से गाने में भी बहुत ज़्यादा डरते हैं, जो कि बहुत ही एक्चुअल में देखा जाए तो थोड़ी अजीब बात है। अब देखिए मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि फॉर एग्जांपल अभी सपोज़ आप जी शार्प से गाते हैं, ठीक है, जैसे अभी ये चौथा काला है यानी कि जी शार्प। अच्छा, ये अभी जो मैं आपको जो चीज़ें बता रहा हूँ इसके लिए आपको बेसिक जो नॉलेज है इसको लेकर वो होनी बहुत ज़रूरी है कि जैसे किस की को क्या बोलते हैं, ए शार्प किसे कहते हैं, सी शार्प किसे कहते हैं। अगर आप ये जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है, बट इन केस अगर आप ये नहीं जानते हैं तो भी ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप मेरे इसी चैनल में जाएंगे, प्लेलिस्ट में जाएंगे, प्लेलिस्ट में जाने के बाद वहाँ पर एक प्लेलिस्ट होगी जिसका नाम है best harmonium lessons by Siddhant Pruthi. उसमें दस वीडियोस लाइन से लगी हुई हैं, प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो उसके अंदर ये सारी की सारी बेसिक जो नॉलेज है जो एक गवैये को मालूम होनी चाहिए कम से कम, वो उसके अंदर है। तो उसको एक बार मैं चाहूँगा कि आप देख कर आएँ ताकि आपको ये चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाए। तो देखिए, पहला पिच मैं ले रहा हूँ जी शार्प, यानी कि चौथा काला। <clears throat> सपोज आपका चौथे काले के हिसाब से आप ऊपर के गा तक गा सकते हैं। सा, एग्जाम्पल, सा रे गा मा प ध नि सा रे गा रे सा नि धा प मा ग रे सा। तो यानी कि आप अभी ऊपर के गा तक गए, तो ये जी शार्प हुआ लोअर ऑक्टेव का, मंद्र सप्तक का, और इसका जो ऊपर वाला सा हुआ ये भी जी शार्प ही है जाहिर है, बट मध्य सप्तक का यानी कि मिडल ऑक्टेव का। अब इससे ऊपर आप ग तक गए तो उसके हिसाब से रे और ग, अभी ये जो ग आ रहा है चौथे काले के हिसाब से ये हायर ऑक्टेव का ये सी नोट आ रहा है। तो अभी ये बात ध्यान रखेंगे कि आप ऊपर के सी नोट तक आप इजीली गा पाते हैं। तो अब देखिए कि अगर आप कोई भी गाना गाते हैं जो चाहे सी शार्प से शुरू हो, चाहे डी शार्प से शुरू हो, चाहे डी से शुरू हो, चाहे ई से शुरू हो, अगर उसकी लास्ट रेंज हायर ऑक्टेव के सी तक ही है तो आप गाना गा सकते हैं, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपको एक बताऊं, जी शार्प से आपने गाया सा रे गा मा प ध नि सा रे गा रे सा नि धा प मा ग रे सा, सा रे गा मा प ध नि सा रे गा रे सा नि धा प मा ग रे सा। अभी हम सी शार्प से गाएंगे तो देखिए सी शार्प से क्या होगा कि सी शार्प से मैं एक भजन की लाइन गा रहा हूँ, हे राम हे राम, जगजीत सिंह साहब का, आप सभी ने सुना होगा जाहिर है। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए अभी सी शार्प से गा रहा हूँ, सिर्फ एक फटाफट ऐसी लाइन गुनगुना रहा हूँ। तू ही माता तू ही पिता है, तू ही तो है राधा का श्याम, हे राम। तो अभी तू ही माता तू ही पिता है, तू ही तो है राधा का श्याम। तो इस भजन में इस से ऊपर रेंज इसमें जाती नहीं है। तो अभी देखिए कि सा से अब अब ये सी शार्प का सा है और ये और ये इसका प है, तो तू ही तो है राधा का श्याम, तो प पर ये गया। तो अभी प जो नोट है उसको वो भी सी शार्प के हिसाब से एक्चुअल में जी शार्प ही है, तो मगर आपकी जो रेंज है ऊपर के सी तक है, तो उससे तो नीचे ही आ गए जी शार्प। तो यहाँ पर that means कि आप सी शार्प से इस भजन को आप इजीली गा सकते हैं। इनफैक्ट अगर आप डी शार्प से भी गाना चाहें तो अभी आप गा सकते हैं, वो अपने कंफर्ट के हिसाब से आपको देखना पड़ेगा। <clears throat> माफ़ कीजिएगा, वो आपको आपके कंफर्ट के हिसाब से देखना पड़ेगा कि आप कहाँ तक कंफर्टेबल हैं। तो सी एक बार आपने अपनी फाइनल रेंज जो है वो अपने पिच, जो आपका रियाजी पिच है उसके हिसाब से एक बार आपने चेक कर लिया। अब उस दायरे के बीच में जितने भी पिच आ रहे हैं अगर वो आपके दायरे के हिसाब से सेट हो रहे हैं तो आप बिल्कुल किसी भी पिच से गा सकते हैं। अब जैसे देखिए कि मेरे लाइव ऑनलाइन रियाज सेशंस में क्या होता है कि मैं एक दिन सी शार्प से रियाज करवाता हूँ और एक दिन ए शार्प से रियाज करवाता हूँ। तो काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन रहती है स्टार्टिंग में, जब ज्वाइन वो हो जाते हैं तो बाद में उनका वो जो सवाल है वो चला जाता है, मगर ज्वाइन होने से पहले काफ़ी कन्फ्यूजन रहती है कि सर हमारा पिच तो जी शार्प है तो ए शार्प से कैसे रियाज करेंगे, हमको वो बहुत ऊंचा पड़ेगा, या सी शार्प है तो उससे कैसे रियाज करेंगे। तो या जिनका पिच सी शार्प नहीं है वो सी शार्प ना होकर या तो सी है, बी है या डी है या डी शार्प है, अलग अलग लोग हैं, अलग अलग गले हैं, अलग अलग पिच भी होंगे जाहिर है। तो वहाँ पर देखिए वो बात क्या होती है कि जब आप सीखने बैठे हैं तो सीखते टाइम वैसे तो अगर आपके पिच पर हो तो बात एक अलग है, बट अगर आपके पिच के हिसाब से नहीं है तो कम से कम कंटेंट आपको सीखना चाहिए और उसके हिसाब से तो वो कंटेंट जब आपको याद हो जाता है, एक बार आप थोड़ा गुनगुना लीजिए, उस देखिए हाफ नोट एक नोट में कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ जाता है। हाँ, एक कंफर्ट तो रहता है अपने पिच के हिसाब से नो डाउट, बट सीखने के लिए हमारे हिसाब से पूरी दुनिया चलेगी वो तो हो नहीं सकता, तो हमें भी थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़, थोड़ा सा सेक्रीफाइस करना ही पड़ता है। तो यहाँ पर अगर आपका पिच जी शार्प है तो आप ए शार्प से थोड़ा सीख सकते हैं और इसी बहाने आप ऊपर के, और आप एक बात सोचिए कि जी शार्प के हिसाब से आप ऊपर के ग तक तो चले गए, तो ए शार्प के हिसाब से अगर आप ऊपर के सा तक जा रहे हैं तो भी वो ग से नीचे ही है अगर लॉजिकली देखा जाए तो। तो यहाँ पर अगर ए शार्प को हम सा मानते हैं तो ऊपर का सा हो गया, ऊपर का ए शार्प, और उसके बाद ए शार्प का जो रे होगा वो भी सी नोट ही होगा, जो कि जी शार्प के हिसाब से ग सी नोट था। तो कम से कम आप ए शार्प के हिसाब से रे तक तो गा सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा वॉइस को अगर थोड़ा मैनेज किया जाए, और इसी बहाने रियाज भी होता है थोड़ा ऊंचा स्वर में गाने का। अब हाँ, मैं ये बात नहीं बोल रहा हूँ कि रेंज बढ़ाने के लिए पिच चेंज करना चाहिए ऐसे नहीं मैं बोल रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको अभी उदाहरण दे रहा हूँ। तो आप ए शार्प से गा सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है, रे तक तो गा सकते हैं, उसके बाद ग तक आप सोच सकते हैं, थोड़ा हमिंग में उसको कर सकते हैं, या थोड़ा सा कभी कभी वैसे तो अलाउड नहीं है बट फॉल्सेटो में गुनगुना सकते हैं। अगर अगर आप अपनी पिच में नहीं गा रहे हैं तो कभी कभी हम लोग कर लेते हैं, तो कंटेंट आपको सीखने को मिल जाएगा, उसके बाद आप उसको अपने पिच पर रियाज कीजिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। और देखिए ऐसे ही अलग अलग पिच से गाने में कोई प्रॉब्लम है या नहीं है, आप एक बार खुद सोचिए कि आपने हज़ारों गाने सुने होंगे, हज़ारों गाने सुनने के बाद आपने उसको गुनगुनाया होगा और बहुत सारे केसेस में आपको एग्जैक्टली मालूम भी नहीं होगा कि ये कौन से पिच में गाना है, कौन से पिच में नहीं है, बट आप गा देते हैं। उस टाइम आपको जब हमारे सर पर कोई प्रेशर नहीं होता है, मतलब कोई टेक्निकल चीज़ के बारे में जब हम नहीं सोचते हैं तो बहुत फ्री होके गाते हैं। बट जब टेक्निकली पता लग जाता है, हाँ, तो स्टार्टिंग में प्रॉब्लम तो बहुत होती है, हम ज़्यादा सोचने लग जाते हैं, उसकी वजह से जब हम ज़्यादा कॉन्शियस हो जाते हैं तो एक डर हल्का हल्का थोड़ा थोड़ा पैदा होना शुरू होता है, उसकी वजह से भी गाने में बहुत तकलीफ़ आ जाती है। तो इतना ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं होती है, ईज़िली आप गा सकते हैं। और अब देखिए कि हर गाना जो है वो अपना एक फ़ील लेकर आता है। कुछ गाने ऐसे हैं जो लो रेंज में ही साउंड अच्छे करते हैं, कुछ मध्य सप्तक में ज़्यादा अच्छे साउंड करते हैं, तो कुछ तार सप्तक में ज़्यादा अच्छे साउंड करते हैं। तो उनके हिसाब से हमको गाना होता है। अगर हम हर गाने का पिच एक ही रखेंगे तो इमोशनलेस हो जाएगा, वो फीलिंगलेस हो जाएगा, उसमें वो भाव ही नहीं आ पाएगा। अब कुछ जोश वाला गाना है उसको आप खरज में गाएंगे तो थोड़ा अजीब लगेगा, तो उसको थोड़ा सा तो पिच उसका हाई रखना पड़ेगा ताकि थोड़ा सुनकर ऊंचा लगे, तो वो सुनने में अच्छा लगेगा। कोई करुणा पुकार वाला कोई भजन है तो उसके लिए भी मध्य सप्तक का तो दायरा कम से कम होना चाहिए। अगर वो बिल्कुल खरज में गाएंगे और अगर कोई रो के प्रभु को बुला रहे हैं तो हाँ, अब वो रो किस स्टाइल में रहे हैं वो भी डिपेंड करता है कि अगर बैठे बैठे सिर्फ हल्के हल्के आंसू निकल रहे तो ठीक है, मंद्र सप्तक मध्य सप्तक, बट अगर वो चिल्ला के रो रहे हैं तो थोड़ा मध्य सप्तक तार सप्तक तो उसका इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा होगा। अब देखिए इसी के हिसाब से होता है, तो वहाँ पर वहाँ हमको थोड़ा सा फ्लेक्सिबल होने की ज़रूरत होती है। और फ्लेक्सिबल हम कैसे होते हैं, ऐसे ही रियाज कर करके, और ये सबसे बड़ी बात है अपना डर, अपनी सोच को हटा के, तो खुल के रियाज कीजिए, ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और ज़्यादा तकलीफ होती है तो आवाज़ को हल्का सा दबा के गा लीजिएगा जिस जिस नोट पर है। उसके बाद जब आप सीखने की, मैं सीखने की बात कर रहा हूँ, उसके बाद अपने पिच के हिसाब से उसको रियाज कीजिए। और क्लासिकल जब आप रियाज करते हैं तो एक ही पिच रखिए, मैं वही रिकमेंड करूँगा, क्योंकि काफ़ी लोग ऐसा करते हैं कि सुबह में खरज डेवलप करने के लिए पिच दूसरा रखते हैं नीचे का, और शाम को थोड़ा हाई रेंज को डेवलप करने के लिए थोड़ा हाई पिच पर ज़्यादा रियाज करते हैं। मैं ये वाला ये वाला जो मैं आपको कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, ये सिर्फ सीखने के लिए ही मैंने आपको बताया कि जो जो आप जिन भी गुरु के पास आप सीखते हैं, अगर वो आपके पिच के हिसाब से नहीं करवा रहे हैं तो कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है इसमें। उनके पिच में सीख लीजिए, उसको रियाज अपने पिच में बाद में कीजिए।
मगर जो आपका जो कंफर्ट जोन जिस पिच में है उसको चेंज मत करिए। उसी, ये नहीं कि सुबह कुछ और शाम को कुछ और, उसी में खर्च डेवलप कीजिए, उसी में तार सप्तक डेवलप कीजिए, उसको चेंज नहीं करना होता। तो ये दोनों कॉन्सेप्ट थोड़े अलग अलग मैं बता रहा हूँ, तो गौर फरमाइएगा इस बात पे, बहुत ध्यान दीजिएगा। फिर दोहरा रहा हूँ इस बात को कि जो आपका खुद का पर्सनल पिच है जहाँ से आप कंफर्टेबली गा सकते हैं वो एक ही रखिए। उसके अलावा अगर आपको सीखना है किसी से तो वो ज़रूरी नहीं है कि आप ही के पिच पर सिखाएं, वो चेंज भी हो सकता है। तो कंटेंट सीखने में कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि आप ऑलरेडी बहुत सारे अलग अलग पिच में गा, गाने गाते हैं। बस रियाज के टाइम पे थोड़ा ज़्यादा डर जाते हैं, ज़्यादा कॉन्शियस हो जाते हैं, मगर जब आप गाना गाते हैं तो आप ऑलरेडी बहुत सारे पिच में गाना गाते हैं तो उसकी कोई टेंशन नहीं है। और वो थोड़ी देर का होता है। और जैसे थोड़ी देर आपने क्लास ली तो आपने थोड़ी देर दूसरे पिच पर गाया, तो आप थोड़ी देर आप गाना भी तो गाते हैं दूसरे पिच पर, तो इसलिए मैं आपको वैसे आप देखिए कि आप समझ पा रहे होंगे कि उसमें ज़्यादा कंफ्यूज और डरने वाली बात नहीं है। तो ईजिली मैनेजेबल है। ये दिमाग से मिथ को हटा दीजिए, किसी वहम में मत रहिए और अच्छे से रियाज कीजिए। आई होप कि ये वीडियो भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। इस वीडियो को भी आप ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हाँ, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा इस चैनल को। और साथ ही साथ में अगर आप इस तरह की और टेक्निक्स जानना चाहते हैं और टेक्निक्स के को लेकर तो मैं वीडियोस अपने इसी चैनल पर डालता रहता हूँ, अपने यूट्यूब जो मेरा ऑफिशियल चैनल है Siddhant pruthi पर डालता रहता हूँ। मगर इसके अलावा अगर आप इन सब चीज़ों का एक्चुअल में रियाज करना चाहते हैं तो ज्वाइन कीजिए मेरा लाइव ऑनलाइन रियाज सेशंस। हर महीने होते हैं, पिछले तीन साल से अभी तक चल रहे हैं। और ये आ, मतलब आज की तारीख के हिसाब से मैं ये बात कर रहा हूँ कि ये पिछले तीन साल से चल रहे हैं और आने वाले वक्त में भी चलते रहेंगे। तो वहाँ पर डेढ़ घंटा यानी कि डेढ़ घंटा सुबह, डेढ़ घंटा शाम को, दिन में तीन घंटे रियाज सेशन होता है और उसमें एक्सप्लेनेशन भी रहता है थोड़ा बहुत, मगर रियाज बहुत ज़्यादा होता है। तो अगर आप टेक्निक्स तो यहाँ पर मिल रही है, मगर इसका एक्चुअल में रियाज करना है, क्या फ़र्क होता है, क्या असर होता है, तो वहाँ तीन घंटे के रियाज में आपको पता लगेगा, क्योंकि तीन तीन घंटे की वीडियोस बनाकर यूट्यूब पर डालना तो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, बट वहाँ वो चलता है और बिल्कुल लाइव चलता है। और साथ ही साथ में अगर आप चाहें तो मेरे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर भी जाके लाइक कर सकते हैं। सभी के लिंक्स जो है डिस्क्रिप्शन में है। So all the very best all of you, thank you so much, नमस्कार।